आजकल अलग ही ट्रेंड चल रहा है लोग expensive चीजे और लेविश लाइफ ही जीना पसंद करते हैं ऐसा ही एक example अवोकाडो फ्रूट का है जो है तो बहुत costly लेकिन लोग इसे खाते जरूर हैं कुछ इसलिए खाते हैं ताकि अच्छी diet फॉलो कर सकें तो कुछ लोग एक दूस ही है यह आपको कई सारे फाइदे देता है लेकिन कई बार इसको ज्यादा खाने से नुकसान भी हो सकता है ऐसा डॉक्टर्स कहते हैं माइग्रेन पेशिंट के लिए experts भी बताते हैं कि उनको ज्यादा अवोकाडो नहीं खाना चाहिए इसमें मौजूद जरूरी पोशक्तत माइग्रेन पेशिंट के ब्रेन पर अटैक कर सकते हैं दूसरा अवोकाडो सेंसिटिव स्किन के लिए भी ठीक नहीं होता इससे स्किन प्रॉब्लम्स और भी कई स्किन अलर्जीज हो सकती है साथ ही कम क्यालोरी की वज़ा से ये वजन कम करने में हेल्प करता है लेकिन इसम खाने से वजन बढ़ने का भी डर हो सकता है साथ ही हमेशा ध्यान रखें कि किसी वी चीज को जरूरत से ज्यादा नहीं खाना चाहिए उससे साइड इफेक्ट्स होने लगते हैं और डॉक्टर्स भी यही सलाथ देते हैं तमाम ऐसी हेल्थ अपडेट्स के लिए जल्दी से हमारे चैनल न्यूज इंडिया को सब्सक्राइब कर लें